नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ Jyoti Singh और आप देख रहे हैं खेती किसानी पर आधारित हमारा खास कार्यक्रम Sonkas Bhuiyan. आज किसान उन्नत तकनीक की तरफ अग्रसर हो रहा है, चाहे वो पारंपरिक फसलों की बात हो या फिर सब्जी या फिर फलों की खेती की बात। अगर हम बात करें पपीता, अमरूद या फिर एप्पल बेर या फिर वेजिटेबल की, इन तमाम खेती किसानी के मामलों में भी किसान आज उन्नत तकनीक को ही अपनाकर ज्यादा से ज्यादा लाभ कमा रहा है। देखते हैं ये रिपोर्ट।
chhattisgarh कृषि प्रधान राज्य है। यहाँ के किसान पारंपरिक रूप से खेती करते रहे हैं, पर अब अनाज की फसल के साथ ही किसान व्यावसायिक रूप से फलों और सब्जियों की खेती भी करने लगे हैं। किसान सबसे ज्यादा पपीता, अमरूद और मौसमी सब्जियों की खेती कर रहे हैं। पपीता की अच्छी पैदावार के लिए किसान अब अच्छी नर्सरी से तैयार पौधों का चयन कर रहे हैं ताकि बीमारियों से पौधों को बचाया जा सके, क्योंकि नर्सरी तैयार करते समय ही उपचारित बीजों का चयन किया जाता है और फिर ग्रीन शेड या पॉली हाउस में उसे रखा जाता है ताकि उसमें किसी तरह के वायरस का आक्रमण न हो और किसान उससे अच्छा उत्पादन ले सके। पपीता, अमरूद और एप्पल बेर के लिए अब किसान नर्सरी में तैयार पौधों से ही खेती कर रहे हैं। इसके अलावा ग्राफ्टिंग विधि से अब पौधों को तैयार करके देसी और विदेशी किस्मों को मिलाकर नई प्रजाति तैयार की गई है, जिससे chhattisgarh में किसान अनाज की फसलों से ज्यादा पपीता और अमरूद की खेती से लाभ कमा रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, IBC24।
और इसी पर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे खास मेहमान एग्री एक्सपर्ट Mitul Kothari. मितुल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार सर।
मितुल जी, चूंकि अब आप एक उन्नत खेती की तरफ बढ़ चुके हैं, हमने देखा कि उन्नत तरीके से आप चाहे एप्पल बेर की हम बात करें, पपीते की बात करें, अमरूद की बात करें, उसमें उन तकनीकों को आप शामिल करके ज्यादा से ज्यादा उत्पादन ले रहे हैं। क्या खास बात होती है जब कोई किसान उन्नत खेती की तरफ बढ़ता है, किन बातों को शुरुआत से ही उसको ध्यान देना चाहिए?
chhattisgarh आज के समय में बहुत तेज़ी से उभरता हुआ राज्य बन गया है उद्यानिकी फसलों में, और यहाँ से आज पूरे देश में फल सब्जियाँ एक्सपोर्ट हो रही है, अन्य राज्यों को भेजी जा रही है और ये क्षेत्र बहुत तेज़ी से आगे बढ़ते हुए इस क्षेत्र में सभी किसानों की आय में वृद्धि हुई है। और साथ ही अनेक ऐसे किसान जो पहले धान, गेहूं, मक्का, सोयाबीन जैसी फसलों पे निर्भर करते थे, वो सब भी फलदार वृक्षों प्लस सब्जियों की खेती पे आ गए हैं, आगे बढ़ गए हैं।
आगे बढ़ रहे हैं। हम्म। मितुल जी, जब हम सब्जियों की बात करते हैं तो पपीता एक ऐसा फल है कहें जो सब्जी के तौर पर भी इस्तेमाल होता है, उसका जो गोंद निकलता है वो भी इस्तेमाल होता है, यानी कि बहुत लाभकारी खेती किसानों के लिए होती है। तो पपीते की जो नर्सरी तैयार करने की बात होती है, पहले ये होता था कि मेड़ों पर लगा देते थे किसान, जो फायदा हुआ हुआ, लेकिन अब इसको व्यावसायिक स्तर पर कर रहे हैं। व्यावसायिक स्तर पर अगर किसानों को करना है तो इसकी नर्सरी जो कि आप लोग तैयार करते हैं, नर्सरी में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किसमें किस तरीके से ध्यान में रखनी चाहिए?
पपीते में आज के समय में सबसे बड़ी समस्या है वायरस, और कंटिन्यू chhattisgarh में पपीते का रकबा बढ़ रहा है और कंटिन्यू विगत वर्षों में फसलें उत्पादन होने से वायरस का प्रभाव भी बढ़ते जा रहा है फसलों में। तो सबसे पहले किसानों को नर्सरी पे सबसे ज़्यादा ध्यान देनी आवश्यकता है, क्योंकि अगर नर्सरी मजबूत होगी, पौधा मजबूत होगा, तो आगे जाके उसमें फल भी ज़्यादा आएंगे और किसान को मुनाफा भी ज़्यादा होगा। तो किसानों को नर्सरी अगर स्वयं तैयार कर रहे हैं तो उनको नेट हाउस या पॉली हाउस में नर्सरी तैयार करनी चाहिए, प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में तैयार करनी चाहिए, ताकि उनके नर्सरी में कोई इन्फेक्शन ना आए। जितनी मजबूत नर्सरी होगी, मैंने बताया, उतना ही ज़्यादा मुनाफा होगा। और नर्सरी को व्यावसायिक स्तर पे भी किसान कर सकते हैं, या जो किसान व्यावसायिक स्तर पे पपीते की फसल लगाना चाहते हैं तो उनको हमेशा ऐसी जगह से ही नर्सरी लेना चाहिए जहाँ पे उनको अच्छे पौधे, वायरस फ्री पौधे, डिजीज़ फ्री पौधे प्राप्त हो सके।
बिल्कुल। चूंकि अब आप लोग इसकी नर्सरी तैयार कर रहे हैं, जैसा कि हमने देखा भी है काफ़ी बड़े स्तर पर आप तैयार कर रहे हैं, शुरुआती जो चीज़ होती है किसी भी नर्सरी को तैयार करने के लिए वो क्या क्या चीज़ें ज़रूरत होती हैं और कितने दिनों में एक अच्छा पौधा तैयार हो जाता है रोपित करने के लिहाज से?
नर्सरी जब हम तैयार करते हैं तो सबसे पहले इस चीज़ का ध्यान दिया जाता है कि जो सॉइल हम उपयोग कर रहे हैं या जो मीडिया पॉलीथिन में उपयोग कर रहे हैं, उसके लिए हम हमेशा स्टरलाइज सॉइल और वर्जियन सॉइल जो फ्रेश रहती है, जिसका उपयोग नहीं हुआ रहता, उसी को हम तैयार करते हैं। और साथ ही उसमें हम सारे बायो प्रोडक्ट, ऐसे बैक्टीरिया आते हैं जो पौधे को मजबूत बनाते हैं, उसको अप्लाई करते हैं। और समय समय पे उस पर, चूँकि हमारा पूरा का पूरा प्लांट नर्सरी का जो प्लांट तैयार होता है वो पूरा का पूरा प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में होता है, इसलिए उसमें किसी भी प्रकार के इंसेक्ट नहीं आते। अगर समय समय पे उस पर हम रेगुलर स्प्रे भी देते हैं जो बायोलॉजिकल पेस्टिसाइड्स है, जिससे कि प्लांट एक मजबूत ग्रोथ के साथ खड़ा होता है।
हम्म। अच्छा, जैसा कि आपने बताया कि आगे चलकर उसमें कीड़े लगने की जो क्षमता है या वायरस की जो बात आपने कही वो कम हो जाता है। आपको लगता है कि ये क्या बीजोपचार के तरीके से आप लोग इसको करते हैं कि आगे चलकर जब ये पौधे बनते हैं पपीते के तो उसमें उसका आक्रमण नहीं होता, या वहां पर होता है तो इसको नियंत्रित करना आसान होता है, कैसे ये होता है?
जो पपीते की वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा फेमस वैरायटी है, जो chhattisgarh में भी चल रही है, रेड लेडी 786, जो कि एक ताइवान की वैरायटी है। ऑलरेडी कंपनी द्वारा सीड ट्रीट करके ही दिया जाता है, बीजोपचार करके दिया जाता है। उसके अलावा हम भी अपने नर्सरी में कुछ ऐसे ट्रीटमेंट करते हैं, कुछ उसमें ऐसे मॉलिक्यूल ऐड करते हैं नर्सरी में, जिससे कि आने वाले समय में पौधे में किसी प्रकार के वायरस की संभावनाएं कम हो जाती है और इंसेक्ट की समस्याएं कम हो जाती है।
हम्म। अच्छा, मान लीजिए कोई किसान आपसे संपर्क करना चाहे और व्यावसायिक स्तर पर खेती किसानी करने के लिए वो आपसे पौधों को लेना चाहे, तो पौधे को जब लेकर वो मुख्य खेत है जो उसकी जो जगह है वहां पर जब वो रोपित करता है, तो क्या वहां पर भी किसानों को सावधानी रखने की या ध्यान देने की जरूरत होती है?
जी बिल्कुल, किसान चाहे पपीता लगाए, एप्पल बेर लगाए, अमरूद लगाए या सब्जी लगाए, हर फसलों में किसानों को रोपित के समय भी पूरे पूरे ध्यान देने की आवश्यकता रहती है। और इसके लिए हमने एग्रोनॉमिस्ट भी अपॉइंट किए हुए हैं जो किसानों को समय समय पर ये सलाह देते हैं कि आगे उनकी प्रैक्टिस क्या रहनी चाहिए। साथ ही हमारे द्वारा जिन किसानों को पौधे उपलब्ध करवाए जाते हैं उनको पूरी की पूरी फसल में सारे सुझाव देने के बाद जब उनका माल तैयार होता है तो उनके मार्केट लिंकेज का भी काम हमने अभी एक नया स्टार्ट कर दिया है कि किसान को ए टू जेड सॉल्यूशन हमारे द्वारा उपलब्ध हो जाता है और मार्केट में उसकी फल की कीमत, उसके उत्पाद की कीमत अच्छी मात्रा में उसको मिलती है। तो इसलिए हम मार्केट लिंकेज का भी काम हमने स्टार्ट कर दिया है। दिल्ली, आगरा, रायपुर, जहाँ पे भी मंडी में अधिक दरें रहती है वहाँ के अच्छे वेंडर्स से, अच्छे क्रेता से जो सब्जी और फल खरीदते हैं उनसे किसान का टाई अप हम करवा दे रहे हैं।
मितुल जी, आजकल हम जब देखते हैं तो जो किस्में आपने बताई, जो किस्म का जिक्र आपने किया, क्या ये छोटी साइज में ही ये फलने लगते हैं? क्योंकि हमने जब देखा पपीते की बागवानी को देखा था तो बहुत कम हाइट के पौधे हैं, लेकिन काफ़ी उसमें हमने देखा कि फल अच्छे लगे हुए होते हैं। तो इस तरीके की किस्मों की ही नर्सरी आप लोग तैयार करते हैं या क्या कुछ खास ध्यान देते हैं कि कम हाइट में ही जो है फल लगने लग जाता है और ज़्यादा मात्रा में फल लगता है?
रेड लेडी 786 जो ताइवान की एक वैरायटी है, इसकी खास बात यह है कि इसमें जनरली जो हम पिछले कुछ वर्षों पहले जो पपीता लगाते थे तो कृषक को ये पता नहीं रहता था कि उसमें पपीता फलेगा कि नहीं फलेगा, क्योंकि उसमें नर पौधे भी आते थे और मादा पौधे भी आते थे। ये जो है कि ये होमोसेक्सुअल वैरायटी है रेड लेडी 786, इसमें शत प्रतिशत पौधों में फल आते हैं। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि आठ महीने बाद इसका उत्पादन चालू हो जाता है। तो जैसे ही उत्पादन चालू होता है, प्रति हमारे chhattisgarh की मैं बात करूं तो प्रति पौधा एक किसान को 60 से लेके 80 किलो तक उत्पादन किसान ले रहे हैं, जो अच्छा काम कर रहे हैं, जो पूरा का पूरा उसके क्रॉप मैनेजमेंट पे ध्यान देके काम कर रहे हैं, उसको 60 से 80 किलो प्रति पौधा आ रहा है और उनके आमदनी में बहुत ही वृद्धि हो गई है जो पहले वो कमाते थे और पपीते की फसल में कमा रहे हैं।
पौधा हम्म। हम्म।
स्पेशली अगर हम जिले वाइज बात करें तो बेमेतरा का साजा एरिया है, कवर्धा का बीसाटोला एरिया है, वहाँ पे हमारे chhattisgarh के किसान भाइयों ने ट्रेडिशनल क्रॉप छोड़ के पपीते की खेती पे बहुत अच्छा मुनाफा कमाया है।
बिल्कुल। अमरूद एक ऐसा फल है जिसकी रिक्वायरमेंट या ज़रूरत हम देखते हैं कि पूरे साल भर लोगों को रहती है और इस लिहाज से अब खेती किसानी भी हो रही है। मितुल जी, अमरूद की जो प्रजाति है, पहले ये था कि सीजन में ही फल लगते थे और हमें खाने मिलता था, लेकिन हम अब देखते हैं कि पूरे मार्केट में साल भर अमरूद हमें उपलब्ध होता है। तो क्या ये कुछ खास प्रजाति होती है, अमरूद की किस्म होती है, या कैसे इसका उत्पादन आप लोग ले रहे हैं?
आ, वैसे तो इंडिया में अमरूद बहुत पुरानी फसल है, लेकिन इस समय अभी हमने जो ताइवान की एक वैरायटी है जो वर्ल्ड में केजी गुआवा के नाम से जाना जाता है, उसको हमने यहाँ पे इंडियन जो वैरायटी है एल फोर्टी नाइन जो लखनऊ की एक वैरायटी है उसके ऊपर हमने ग्राफ्ट किया है, जिससे कि उसकी उत्पादन बहुत ही बढ़ गया है और साथ ही 800 ग्राम से लेके 1 किलो तक का फल आ रहा है।
हम्म।
और ये फल पूरे इंडिया मार्केट में कीपिंग क्वालिटी अच्छी होने की वजह से पूरे इंडिया में ये डिस्ट्रीब्यूट भी हो रहा है रायपुर से। तो रायपुर chhattisgarh में इसका बहुत बड़ा एरिया बना है। साथ ही हमारे यहाँ से अमरूद के पौधे गुजरात, महाराष्ट्र, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश को भी भेजे जा रहे हैं। तो हर जगह इसका क्षेत्र बढ़ते जा रहा है, इसमें भी किसानों की आमदनी अच्छी हो रही है।
हम्म। अच्छा, इसके लिए भी मितुल जी क्या हमको नर्सरी तैयार करने की जरूरत है या पौधे जो हैं हमको कहीं से लेने की जरूरत होती है? क्योंकि कई बार ये देखा जाता है कि बीज से हम घर पे ही लगा लेते हैं और उसमें फल लगने लग जाते हैं, बस उतने में हम संतुष्ट होते हैं, लेकिन क्या व्यावसायिक स्तर पर करने के लिए प्रॉपर ध्यान देने की जरूरत होती है?
आ, जैसा कि अमरूद की खेती में अगर बीज से कोई वैरायटी लगाई जाती है तो जिस फ्रूट का बीज है वही फ्रूट उसको प्राप्त होगा। हम जो केजी गुआवा दे रहे हैं, अगर उसमें बीज से हम लगा देंगे तब भी उसमें उतनी उत्पादन क्षमता नहीं आएगी, क्योंकि उसका रूट जोन, उसकी जड़ें उतनी विकसित नहीं होती जितनी हमारी एक देसी वैरायटी है उसकी जड़ें विकसित होती है। तो हम क्या करते हैं कि देसी वैरायटी की जड़ों वाला हिस्सा तना ले लेते हैं और ऊपर उसमें ग्राफ्टिंग और बडिंग कर देते हैं ताइवान वाली वैरायटी का। तो उसके बाद जो उसमें उत्पादन आता है वो इन दोनों वैरायटी से बहुत अच्छा आता है।
हम्म।
क्वालिटी देसी से भी ज़्यादा अच्छी हो गई और उत्पादन जो ताइवान की वैरायटी है उसमें आ गया, तो उत्पादन भी बहुत अच्छा आ जाता है।
उसमें आने लगा, इसलिए पौधा ही जो ग्राफ्टिंग किया हुआ जो तैयार पौधा है वो ही किसानों को लगाना चाहिए।
जी, एक पौधा हमारे द्वारा लगभग डेढ़ साल लगता है तैयार करने में। ताइवान वाली जो वैरायटी उसका एक पौधा डेढ़ साल में तैयार होता है।
हम्म।
इसलिए किसानों को ग्राफ्टेड वैरायटी पे ही ज़्यादा प्रॉफिट आता है, क्योंकि वो आठ से दस साल तक चलता है। देसी वाली वैरायटी पे अगर डायरेक्ट किसान लगा देता है तो उसको उतना उत्पादन भी नहीं आता और वो क्वालिटी भी नहीं मिलती और उतने साल लंबी उसकी आयु भी नहीं रहती कि उतना कॉमर्शियली उतना उत्पादन वो दे सके।
अच्छा, यहाँ पर ध्यान देने की एक चीज जरूर पूछूंगी, जैसे आपने पूछा कि सात से आठ साल तक एक पौधा चलता है। कई बार ये होता है कि अमरूद में हमने देखा है कि रोग भी लगते हैं, कुछ सफेद फफूंद टाइप जो चीजें आती हैं उससे उत्पादन प्रभावित होता है। तो ऐसे में आ, किस तरीके की दवाइयों का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये फल सीधे खाने लायक होता है, तो यहाँ पर भी ध्यान देने की जरूरत है। क्या करें ऐसे में किसान?
जी, ऐसे समय में इसमें मिलीबग्स का प्रॉब्लम आता है और कुछ फंगस डिजीज़ भी आती है।
तो चूँकि ये पेरिनियल क्रॉप है और हार्डी प्लांट है अमरूद का, तो किसान को समय समय पे इस पर स्प्रे करने पड़ते हैं, लेकिन पूरी फसल के दरमियान बहुत ज़्यादा स्प्रे नहीं, चार से पाँच स्प्रे में उसकी पूरी फसल तैयार हो जाती है। इसलिए अमरूद जैसी फसलों में बहुत ज़्यादा दवाइयों की आवश्यकता नहीं रहती, लेकिन सावधानी रखनी चाहिए और जब भी कुछ छोटी सी भी समस्या दिखे तो तुरंत उसका निराकरण करना चाहिए ताकि समस्या बढ़े नहीं।
जैसा कि आपने जिक्र किया, मिलीबग या फफूंद जैसी बीमारी भी हो जाती है जिससे पूरा पौधा ही सफ़ेद हो जाता है। मितुल जी, ऐसे में कोई मेडिसिन या इनके जो कीटनाशक होते हैं उनका जिक्र भी आप ज़रूर करिए यहाँ पर।
इसमें दो तीन प्रकार की दवाइयाँ आती है, कुछ बायोपेस्टिसाइड भी बहुत अच्छी आ गई है। जो किसान ऑर्गेनिक खेती करना चाहते हैं तो उनके लिए बायोपेस्टिसाइड भी है और केमिकल में भी बहुत सारे मॉलिक्यूल है, तो उसमें मार्केट में बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ उपलब्ध है जिससे कि मिलीबग को कंट्रोल किया जा सकता है और बायोलॉजिकल कंट्रोल भी बहुत अच्छा है, तो फार्मर बायोलॉजिकल कंट्रोल पे भी जा सकते हैं। अगर वो केमिकल ट्रीटमेंट पे जा रहे हैं तो उस पर जैसे मैंने बताया डुपॉन्ट की कुछ दवाइयाँ आ रही है, कुछ ईसा एग्रो एक कंपनी है उसकी दवाइयाँ आ रही है, रोगोर है, मेलाथियन है, ऐसी बहुत सी मार्केट में दवाइयाँ उपलब्ध है जिससे वो इन बीमारियों को कंट्रोल कर सकता है।
हम्म। अमरूद से जुड़ी हुई जब चर्चा हम करते हैं तो बेर का जिक्र भी ज़रूर मैं आपसे करूंगी मितुल जी, क्योंकि बेर का भी उत्पादन आप लोग बड़े पैमाने पर लेते हैं और काफ़ी चलन में है एप्पल बेर, तो इसके लिए भी क्या पौधे ही लेके लगाए जाते हैं या खुद से चाहे किसान तो तैयार कर सकता है, कैसे इसको रोपे?
जैसा कि मैंने बताया एप्पल बेर भी एक थाई वेराइटी है, बाहर की वेराइटी है और उसको भी हम ग्राफ्टिंग तकनीकी से ही उत्पादन ले रहे हैं। तो कुल मिला के आज खेती में पहले जैसा इतना मुनाफा है नहीं, तो आज खेती में ये ध्यान देना है कि उत्पादन बढ़ा के मुनाफा बढ़ाया जाए, क्योंकि पूरे इंडिया में फल एवं सब्जियों की खेती बहुत अच्छे से होने लगी है। तो पहले यहाँ से जो हम बाहर माल भेजते थे तो किसानों को अच्छा मुनाफा होता था, अब ऐसा मुनाफा पहले जैसा है नहीं। अब मुनाफा बढ़ाने के लिए किसानों के पास एक ही साधन है कि अपना उत्पादन कैसे बढ़ा ले। तो ये ग्राफ्टेड टेक्नोलॉजी वाले जितने भी फल है या सब्जियां उसको लगा के वो उत्पादन बढ़ा लेगा, क्षेत्र उसका उतना ही रहेगा जितने में पहले खेती करता था। तो इस प्रकार उत्पादन बढ़ जाएगा तो उसका मुनाफा बढ़ेगा।
उत्पादन बढ़ जाएगा उसमें। एप्पल बेर की कीमत भी हम देखते हैं मितुल जी की अच्छी खासी मिल जाती है, तो क्या मार्केट में ये आसानी से बिक जाता है, किसानों को फायदा हो पाता है?
एप्पल वेयर का सेल्फ लाइफ अच्छा है, चार से पाँच दिन तक ख़राब नहीं होते तोड़ने के बाद, तो इसको कहीं पे भी मार्केट किया जा सकता है। और आज के समय में तीस से लेकर पचास रुपए तक प्रति किलो मार्केट में ये बिक रहा है।
हम्म।
और ग्राफ्टेड पौधा होने के कारण इसकी भी उत्पादन क्षमता बहुत अधिक है। प्रति पौधा ये पचास से साठ किलो तक उत्पादन आता है चौथे साल में इसका।
जी। ग्राफ्टेड जो टेक्निक है उसका आप लोग काफ़ी तेज़ी से इस्तेमाल कर रहे हैं और रोबोटिक मशीन का भी उसमें इस्तेमाल किया जा रहा है। क्या है ये वास्तव में और कैसे इसका प्रयोग आप लोग कर रहे हैं?
आज के समय में सब्जियों की खेती में सबसे बड़ी समस्या है विल्ट नेमाटोड। जो भी किसान हाइब्रिड सब्जी उत्पादन ले रहा है उसको सबसे बड़ी समस्या आ रही है, जैसे ही फल उत्पादन का समय आता है उसके पौधे मरने लगते हैं या नेमाटोड से ग्रसित हो जाते हैं, जिससे उसके उत्पादन क्षमता पर प्रभाव पड़ता है। ऐसी समस्याओं को देखते हुए हमने ग्राफ्टिंग टेक्नोलॉजी लाई जो इसराइल में, जापान में, ताइवान में, साउथ कोरिया में बहुत ही फेमस है। और इसके अलावा इन बीमारियों के अलावा भी जो क्लाइमेटिकल वेदर स्ट्रेस भी होते हैं, अचानक जैसे क्लाइमेट चेंज होता है तो प्लांट को भी एक स्ट्रेस लगता है, ये ग्राफ्टेड टेक्नोलॉजी से उस स्ट्रेस से भी प्लांट को हेल्प मिलती है। बहुत ज़्यादा रेन हो गया, पानी बहुत ज़्यादा गिर गया, उस समय जो हाइब्रिड नर्सरी तैयार की गई है उसमें यह समस्या आ सकती है कि उत्पादन तुरंत कम हो जाए, लेकिन ग्राफ्टेड टेक्नोलॉजी वाला जो पौधा रहता है वो उसमें उतना स्ट्रेस नहीं आता और उसकी उत्पादन क्षमता बनी रहती है।
हम्म।
तो इस टेक्नोलॉजी से तैयार किए गए पौधों से किसानों को अधिक उत्पादन प्राप्त हो रहा है, साथ ही जो उनकी समस्याएं आ रही है विल्ट की और नेमाटोड्स की, उससे भी वो बच रहे हैं।
हम्म। रोबोटिक जो मशीन का जिक्र आप कर रहे थे मितुल जी, ये कैसे काम करती है खेत पर?
एक्चुअली इसमें जो रूट स्टॉक लिया जाता है ये हमारा एक वाइल्ड वैरायटी रहती है, देसी वैरायटी रहती है, और वो भी हमने रिसर्च करके ऐसी बहुत सी वैरायटियाँ सिलेक्ट की है जिसमें ये बीमारियाँ ना लगे और उसको क्लाइमेटिकल स्ट्रेस ना लगे। इसके ऊपर हम हाइब्रिड पौधा लगाते हैं। तो ये जो प्रक्रिया रहती है ये अभी तक मैनुअल होती थी, एक प्रकार से एक छोटी सी सर्जरी है पौधे की, एक पौधे पे दूसरे पौधे को जोड़ा जाता है।
हम्म। हम्म।
अभी तक ये मैनुअल होता था जिसमें समय भी बहुत ज़्यादा लगता था और चूँकि मैनुअल होने के कारण इसमें सक्सेस रेट, अगर मेरे द्वारा सौ पौधे तैयार किए जा रहे हैं तो उसमें बहुत कम मात्रा में पौधे हमें मिलते थे।
कम था।
रोबोटिक ग्राफ्टिंग मशीन आने के बाद हमारा काम भी तेज़ी से बढ़ने लगा और हमारा सक्सेस रेट भी बढ़ गया, जिससे कि सीधा लाभ किसानों को होगा। आने वाले समय में ग्राफ्टेड पौधे की कीमत कम होगी और अच्छी क्वालिटी के साथ किसानों को पौधे उपलब्ध होंगे।
ये जो पौधे होते हैं ग्राफ्टिंग वाले पौधे, क्या इनका लाइफ साइकिल जो होता है वो सामान्य पौधों की तुलना में ज्यादा हो जाता है?
निश्चित, क्योंकि इसमें रूट जोन जो है वो ज़्यादा बड़ा रहता है, ज़्यादा मजबूत रहता है और पौधे को पोषक तत्व ज़मीन से ज़्यादा मात्रा में प्राप्त होते हैं, तो उत्पादन भी बढ़ता है। और साथ ही अगर हम कंपेयर करें किसी एक हाइब्रिड वैरायटी का जो हमने एक ग्राफ्ट की और एक सामान्य प्रक्रिया में नर्सरी तैयार करके लगाई गई है, तो इन दोनों के कंपैरिजन में ग्राफ्टेड पौधे का प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा आता है, लगभग डेढ़ गुना से दो गुना तक देखा गया है, और लाइफ भी इसकी ज़्यादा रहती है।
हम्म। अच्छा, ग्राफ्टिंग पौधा की जब हम बात करते हैं तो जैसे कि इसकी लाइफ ज्यादा है, उत्पादन ज्यादा है, तो इसमें क्या बीमारी या कीटाणु का जो प्रकोप होता है वो कमोबेश कम हो जाता है दूसरे पौधों की तुलना में? ये भी हमने देखा।
आ, बीमारी ज़रूर थोड़ी कम आएगी और पौधे का रेजिस्टेंस पावर बढ़ जाता है। बीमारी से लड़ने से कीटनाशक का प्रयोग भी कम होता है और पौधे का रेजिस्टेंस पावर बढ़ जाने से उसमें बीमारी कम आती है, क्योंकि जितने भी फंगिसाइड्स हम डाल रहे हैं बीमारी के लिए वो किसी न किसी एलिमेंट से बनी है। सल्फर, कॉपर, जिंक बेक बहुत सारी फंगिसाइड्स रहती, सारे एलिमेंट है, सारी एलिमेंट से ही फंगल को कंट्रोल किया जाता है। तो ये सूक्ष्म तत्व के द्वारा जब फंगिसाइड्स बनती है और उससे उसको पौधे की बीमारियों को कंट्रोल किया जाता है, तो इसी प्रकार जब हम ग्राफ्टेड पौधा लगाते हैं तो वो ज़्यादा मात्रा में पोषक तत्व ज़मीन से उठाते हैं, जिससे कि उसमें बीमारी की संभावनाएं कम हो जाती है। बीमारी आती निश्चित है, लेकिन एक सामान्य हाइब्रिड पौधा जो लगा है, जो ग्राफ्टेड नहीं है, उसके तुलना में कम आती है।
अच्छा, ग्राफ्टेड पौधे की अगर हम बात करते हैं तो खेत, मुख्य खेत में लगाने से पहले जो पौधा तैयार करने की जो पूरी प्रक्रिया है, क्योंकि जैसा आपने बताया कि मैनुअल होता तो उसमें वक्त ज़्यादा लगता था, इसमें भी थोड़ा बहुत लगता ही है वक्त, तो क्या इसकी भी नर्सरी तैयार होती है कि पौधे तैयार हो गए उसके बाद आप उसको मुख्य खेत में लगाइए, ये कैसी पूरी प्रक्रिया होती है?
आ, ये एक प्रकार से सबसे अच्छी बात बताना चाहूँगा इसमें कि सबसे पहले तो हम इसमें रूट स्टॉक का प्लांट तैयार करते हैं, उसके बाद एक हाइब्रिड का पौधा तैयार करते हैं जिसको हम सायन बोलते हैं। फिर इन दोनों को हमें ग्राफ्टिंग करना रहता है, इन दोनों को जोड़ना रहता है।
हम्म,
तो जैसे ही रूट स्टॉक का पौधा तैयार हो जाता है उसके बाद सायन का पौधा तैयार होता है। इसमें कुछ दिन का गैप रखा जाता है क्योंकि रूट स्टॉक हमारा थोड़ा हमें ज़्यादा एज का लेना पड़ता है, ज़्यादा वो मजबूत रहना चाहिए। और उसके ऊपर हम सायन की जब रोबोटिक मशीन से ग्राफ्टिंग करते हैं, एक मशीन जो रोबोटिक मशीन अभी हमने इंडिया में लाई है, इटली से बुलाई है उसको, और ये मशीन जो है एक घंटे में लगभग 250 से 300 पौधे ग्राफ्टिंग कर देती है। और इसमें जब ग्राफ्टिंग हो जाती है तो उसके बाद उसको एक पूरा का पूरा क्लाइमेट कंट्रोल्ड कंडीशन में, जिसमें मॉइस्चर भी मेंटेन होता है, टेम्परेचर भी मेंटेन होता है, एक आईसीयू जैसा एक यूनिट रहता है वो हमारा, वहाँ पे रखा जाता है।
बिल्कुल। हम्म
और वहाँ पे 15 दिन के लगभग रहने के बाद फिर उसको हार्डनिंग किया जाता है। हार्डनिंग में जाने के बाद वो खेत में जाता है, तब जाके एक पौधा लगभग, अगर हम सब्जी के क्षेत्र में बात करें तो सब्जी का एक पौधा नब्बे से सौ दिन में एक पौधा हमारा तैयार होता है।
हम्म, काफी वक्त लेता है और फिर ये उतने लंबे समय तक सर्वाइव भी करता है। बहुत अहम जानकारी आपने दी मितुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।
और इसी के साथ हमारे खास कार्यक्रम Sonkas Bhuiyan में आज बस इतना ही। मुझे दें इजाजत, नमस्कार।